हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से सादा ब्लाउज कटिंग एंड स्टिचिंग। तो ये देखिए, सादा ब्लाउज बना रहे वो हम अलग डिजाइन का बनाएंगे, लेकिन ये ब्लाउज सादा ही रहेगा। इसको बनाना बहुत आसान है और जैसा रेखा जी पहनती हैं उसी तरीके से हम ये ब्लाउज बनाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे और ये जो साड़ी का कपड़ा है इसको हटा देंगे। अब देखिए, जैसे ये हमारा ब्लाउज है तो यहाँ पे हम ब्लाउज को अच्छे से ऐसे रखेंगे और इसकी चेस्ट देखेंगे कितनी चेस्ट है। यहाँ पे देखिए, इसकी जो चेस्ट है वो है साढ़े उन्नीस इंच, साढ़े उन्नीस इंच है, यानी चालीस चेस्ट का ब्लाउज है, मान के चलिए आधा इंच कम है। तो यहाँ पे इसकी जो शोल्डर है वो है तेरह इंच और इसकी लंबाई, इसकी जो लंबाई है वो है चौदह इंच। अब देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, अस्तर को हम डबल रखेंगे। इस तरीके से हम डबल कर लेंगे और डबल करने के बाद अब देखिए हम सबसे पहले चेस्ट का नाप लेंगे। जैसे हमारी यहाँ पे जो चेस्ट है वो साढ़े उन्नीस इंच है, तो मान के चलिए बीस इंच, बीस इंच है यानी कि चालीस इंच का ब्लाउज है। और यहाँ पे इसके जो शोल्डर है वो है तेरह इंच और पीछे की लंबाई, पीछे की लंबाई है चौदह इंच। अब सबसे पहले हमें पीछे का पल्ला निकालना है, तो यहाँ पे हमारी जो पीछे की लंबाई चौदह इंच है तो हम एक इंच बढ़ा के लेंगे, तो पंद्रह इंच पे एक पंद्रह इंच पे निशान लगा लेंगे लंबाई का। अब जैसे हमारे शोल्डर है, अब देखिए यहाँ पे हमारे जो शोल्डर वो तेरह इंच है इस तरीके से, लेकिन हम पीछे का गला बंद रखेंगे तो हम यहाँ पे लेंगे अपने शोल्डर तेरह का आधा करेंगे तो साढ़े छः इंच आएगा, लेकिन हम यहाँ पे शोल्डर लेंगे वो लेंगे साढ़े सात इंच, क्योंकि इसका बंद गला है। तो यहाँ पे हमने साढ़े सात इंच ले लिए शोल्डर। आरोमल भी लेंगे हम, वो लेंगे हम सात इंच। यहाँ पे चौखुटा निशान और इसको देखिए ऐसे गोलाई में। अब हम यहाँ पे लगा लेंगे अपना फिटिंग का निशान दस इंच पे, दस इंच पे निशान लगा लिए। अब यहाँ पे डेढ़ इंच ले लेंगे हम सिलाई के लिए, आधा इंच छोड़ के हमने यहाँ पे आरोमल का निशान लगा लिया। अब गले की चौड़ाई लेंगे हम यहाँ पे ढाई इंच, गले की लंबाई एक इंच और इसको देखिए ऐसे हम गोलाई में कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। पीछे की प्लेट यहाँ पे निशान लगाएंगे हम छः इंच पे, यहाँ पे डबल करके एक इंच लेना है। सबसे पहले हम यहाँ पे गले से कटिंग करेंगे इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हम आधा इंच इस तरीके से शोल्डर को नीचे की तरफ, नीचे की तरफ कटिंग करेंगे आधा इंच इस तरीके से। अब इसको रखेंगे हम आगे की साइड इस तरीके से। यहाँ से बाजू निकल आएगी तो यहाँ पे हमें इस तरीके से रखना है। इसे हमें आगे और पीछे की लंबाई दोनों हम बराबर ही लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ये शोल्डर का निशान लगा देंगे, आरूमल का भी।
लेकिन जब हम यहाँ पे प्लेट डालेंगे तो यहाँ पे हम दो इंच लेंगे, इसका पफ बनाएंगे हम अच्छा। तो इसको हमें ऐसे करके इस तरीके से निशान लगाना है। देखिए यहाँ पे हमने दो इंच लिया है और इसको कम करते हुए हम यहाँ पे ऐसे कर देंगे। जैसे हमने ढाई इंच की चौड़ाई ली है पीछे की साइड, उसी तरीके से हम आगे की साइड लेंगे, लेकिन हम गला आगे का रखेंगे, वो रखेंगे बी गला आठ इंच, इस तरीके से आठ इंच का रखेंगे लंबाई में। अब हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे हम यहाँ पे। तो हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो दस इंच है। इस तरीके से हमारा ये फिटिंग का कपड़ा है। तो हमारी यहाँ पे प्लेट आएगी, वो आएगी पाँच इंच पे। अब हमें यहाँ पे चाहिए एक एक इंच। इससे क्या है, पफ हमारा अच्छा आना चाहिए। एक एक इंच हम इस तरीके से लेंगे। ये वन टैक्स ब्लाउज भी बोलते हैं इसको और सादा ब्लाउज भी बोलते हैं। इसको बनाना बहुत सरल है। इस तरीके से मैं आपको इसकी स्टिचिंग भी बताऊंगी बहुत आसान और सरल तरीके से। तो देखिए अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमारे झोल ना आए तो आधा इंच हम यहाँ पे इसको ऐसे कटिंग कर लेंगे, आधा इंच, क्योंकि यहाँ पे झोल झाल नहीं हो, आगे की साइड यहाँ पे झोल आती है वो अच्छी नहीं लगती है। सबसे पहले हम यहाँ पे देखिए गले से कटिंग करेंगे, एकदम गला इसका बी आना चाहिए इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे हम कट लगा लेंगे, कैंची का कट इस तरीके से। अब इसके बाद जो साड़ी का कपड़ा है उसको रखेंगे। अब देखिए इसकी जो कपड़े की जो लंबाई है इस तरीके से, इस तरीके से अगर हम निकालेंगे कपड़े की लंबाई के हिसाब से तो ये जो डिजाइन है धारी है वो टेढ़ी टेढ़ी आ रही है। तो इस तरीके से नहीं निकालना हमें, क्योंकि ये कपड़ा जितना लंबाई में अच्छा लगेगा उतना वो ये धारी है वो टेढ़ी टेढ़ी नहीं अच्छी लगेंगी। तो हमें ये लंबाई में धारी रखनी है इस तरीके से। अब इसके बाद हम यहाँ पे पहले अपना पीछे का पल्ला रख लेंगे और यहाँ पे रख लेंगे हम अपना आगे का, और यहाँ से बाजू आ जाएगी। तो देखिए हमेशा मैं आपको कहती हूँ कपड़े को देख के आपको कटिंग करनी है कि किस तरीके का ये कपड़ा है, कैसी ये डिजाइन है इसकी। इस तरीके से आपको दिखाई देना चाहिए पूरा इस तरीके से। अब देखिए आगे का है, तो पहले हम इसको जोड़ेंगे, इसको उल्टा करके रखना है हमें। यहाँ पे रख के पहले सिलाई लगाएंगे।
अभी हमारी बाजू है, बाजू का जो कपड़ा है, यहाँ पे हमारी जो चौड़ाई है वो 22 इंच है कपड़े की और लंबाई है वो है 11 इंच। अब इसको देखिए हमें इस तरीके से डबल रखना है, लेकिन हम इसकी चौड़ाई रखेंगे 20 इंच, ज़्यादा चौड़ाई नहीं रखनी है बाजू की, फिर झोल सी आती है वो भी अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पे हमें कपड़े की चौड़ाई रखनी है वो 20 इंच रखनी है। और इसको ऐसे डबल। अब बाजू की कटिंग करेंगे तो यहाँ पे लेंगे हम तीन इंच। तीन इंच लेने के बाद अब इसको देखिए इस तरीके से हमें ऊपर की साइड ऐसे निशान लगाना है। एकदम आसान है इस तरीके से कटिंग का निशान। आधा इंच हम यहाँ पे या एक इंच इस तरीके से मोरी की कटिंग कर लेंगे। इससे क्या है, यहाँ पे हमें गुंजाइश लेना जरूरी है। अब देखिए यहाँ पे इसकी मोरी है वो इस तरीके से रखेंगे तो यहाँ पे देखिए दो इंच है, तो गुंजाइश हमेशा हमें जरूर ज्यादा लेनी है इस तरीके से। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। ये बाजू की कटिंग हो गई। अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग अगली वीडियो में बताऊंगी। हमारी स्टिचिंग आप जरूर देखें। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कोशिश करूँगी मैं आपको इसकी स्टिचिंग भी आसान और सरल तरीके से बता सकूँ। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप कुछ पूछना या सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट ज़रूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।